नमस्ते, मैं रेखा आप सबका स्वागत करती हूँ अपने चैनल Rekha Creation में। गाइज, आज की वीडियो में मैं ब्लाउज़ की सीरीज़ लेके आई हूँ। उसमें टोटल ब्लाउज़ की सीरीज है जिसमें आपको बेल्ट वाला ब्लाउज़, sada blouse, four tucks blouse, जो नॉर्मली साधारण बेसिक चीज़ होती है ब्लाउज़ की, वो चीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। यहाँ पर जो लोग ब्लाउज़ सीखना शुरू करते हैं तो वो लोग simple blouse, four tucks blouse से ही स्टार्ट करते हैं या फिर आप बेल्ट वाले ब्लाउज़ से। तो मैं यहाँ पे आज की जो वीडियो है इसमें मैं सादा ब्लाउज़ बनाना फोर टेक्स का आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। इस सीरीज़ में मैं ब्लाउज़ का नाप कैसे लेते हैं, blouse ki cutting कैसे करते हैं, blouse की स्टिचिंग कैसे करते हैं, एक एक स्टिच मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। ब्लाउज़ की परफेक्ट तरीके से पाइपिंग कैसे हम अटैच करें, कि कितने गले की हम चौड़ाई लें, अगर आपका पीछे का गला डीप है तब शोल्डर आपको कितना रखना है, अगर छोटा है तो उस टाइम कितना रखना है, कितने चेस्ट के अकॉर्डिंग आपको आर्म होल कितना लेना है, सारा ए टू जेड ब्लाउज के बारे में मैं इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। वीडियो काफ़ी लंबी होगी तो वीडियो को step by step part 1, part 2, part 3, part 4 जितना पार्ट होगा मैं कट करके आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। वीडियो आप लोग देखते रहना। आप लोग अगर एक बार इस सीरीज़ को टोटली देख रहे हो तो आप लोगों को ब्लाउज़ से बहुत सारी कन्फ्यूजन जो होंगी दूर हो जाएंगी। मैं बहुत आराम से इसमें समझाऊंगी, वीडियो लंबी होगी इसका कोई टेंशन नहीं है, मैं उसको छोटे-छोटे पार्ट में कट करके शेयर करूंगी और सारे पार्ट जो आएंगे वीडियो के इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, उसका लिंक आप वहां से विजिट करके देख सकते हो या फिर इस वीडियो के एंड स्क्रीन पे भी आप विजिट करके देख सकते हो, वहाँ पे भी वीडियो आपको लगी मिल जाएंगी। तो इस प्रकार से मैं ये सीरीज़ आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे मेरे चैनल पे आने वाले हर एक न्यू वीडियो का notification आप लोगों को ईजिली मिलता रहे। एक छोटी सी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो देखने के बाद आप फीडबैक ज़रूर दिया करें कमेंट में कि आपको वीडियो कैसी लगी। आप लोग कमेंट करते हो तो हमको दिल से बहुत अच्छा लगता है और खुशी होती है हमको। तो जब आप ब्लाउज़ बनाना शुरू करते हैं तो आपका पहला स्टेप यही सादा ब्लाउज होता है, फोर टेक्स ब्लाउज। तो ये हम आज इस सीरीज में शुरू करेंगे। तो चलिए हम वीडियो को कंटिन्यू करते हैं।
तो ये हमारा ब्लाउज है, सादा ब्लाउज, जिसे आप सिंपल ब्लाउज भी कहते हैं। ये हमारा चार टेक्स वाला है, एक टेक्स, दो, तीन, चार, ये चार टेक्स का ब्लाउज है। इसी की साइज को हमके blouse ki cutting करनी है। जो बिगनर्स ब्लाउज़ सीखना स्टार्ट करते हैं वो सादे ब्लाउज़ से ही स्टार्ट करते हैं। तो इसका नाप लेने के लिए हम इसको पीछे साइड इस प्रकार से पलट लेंगे और यहाँ से देखिए शोल्डर के सेंटर से इस प्रकार से इंची टेप को रखेंगे, ब्लाउज को सीधा इस प्रकार से फैलाएंगे, हल्का सा इसको टाइट खींच के ही नापेंगे। तो ये हमारा देखिए आ गया 14 इंच, इसकी लेंथ रेडी है।
लेकिन जब हम कटिंग करेंगे तो हाफ इंच ऊपर मार्जिन जाएगा, हाफ इंच नीचे, दोनों मार्जिन इसमें ऐड कर लेंगे। एक इंच लंबाई में प्लस करके ही कटिंग करेंगे। जैसे आपकी ब्लाउज की लंबाई चौदह आई तो आप पंद्रह से कटिंग कीजिए, पंद्रह आई तो सोलह से कटिंग कीजिए। इसी प्रकार से आपको ब्लाउज़ की लेंथ रखनी है। तो अब आपको ब्लाउज़ की लेंथ लेनी आ गई होगी। अब हम चेस्ट देखेंगे। चेस्ट हम इस प्रकार से फैला लेंगे। सिलाई देखिए हमारी पीछे से घूम के आई है। कुछ लोग पीछे का पार्ट थोड़ा चौड़ा रखते हैं, तो यहाँ वही चीज़ है। इस प्रकार से हम इसको पूरा फैला लेंगे और चेस्ट की पूरी चौड़ाई देख लेंगे। तो ये आ रही है उन्नीस इंच की, हमारी उन्नीस इंच की ये आ रही है। इसका हम ये हमारा डबल में उन्नीस इंच आ रहा है। अब हम कमर को देखेंगे तो कमर भी ऐसे हम देख लेंगे। कमर में भी सिलाई हल्की सी हाफ इंच आगे घूमी हुई है। अब इसको हम नापेंगे तो टाइट ही नापेंगे। तो देखिए ये साढ़े सत्रह आ रही है, कमर हमारी साढ़े सत्रह आ रही है, चेस्ट उन्नीस इंच आ रही है। एक बार फिर से देखते हैं, चेस्ट देखिए उन्नीस इंच आ रही है इस प्रकार से और कमर साढ़े सत्रह है। अब हम इसको बटन खोल के एक बार नाप लेते हैं, इसका फोर्थ भाग क्या आ रहा है उसी के अकॉर्डिंग हम कटिंग करेंगे। तो हमको जब बटन खोलने के बाद हम इसका नाप लेते हैं फोर्थ भाग, तो ये बढ़ती हुई पट्टी है जिसमें आप बटन लगाते हैं या फिर हाई का आईलेट लगाते हैं, लेकिन हमको नाप लेना इस वाली पट्टी से जो बढ़ी हुई नहीं है, जिसमें काज है। अगर बटन वाला है तो काज होगा, यदि हुक वाला है तो हुक पट्टी वो होगी। इसी पार्ट का हमको इस प्रकार से नाप लेना है। कभी भी आप ब्लाउज का नाप इस बढ़ती वाली पट्टी से नहीं लेना है, चाहे कमर का हो या चेस्ट का हो। आपको इसी पट्टी से जहाँ ये साइड हमारा है, जहाँ हुक है या फिर काज है, इसी साइड से लेना है। तो ये इसका फोर्थ भाग आ गया नौ इंच चेस्ट का, और कमर का फोर्थ भाग हमारा यहाँ पे आ रहा है साढ़े आठ इंच। इस प्रकार से हम देख लेंगे, ये इसका फोर्थ भाग है। अब हमने बाजू लेनी है तो बाजू को हम इस प्रकार से सीधा फैला लेंगे और इसको देख लेंगे टोटल इसकी लेंथ कितनी आ रही है। तो यहाँ हमने बाजू की लेंथ आ रही है छः इंच की और हमको इसमें मार्जिन भी ऐड करना है डेढ़ इंच, हाफ इंच ऊपर सिलाई के लिए, एक इंच नीचे फोल्ड के लिए, डेढ़ इंच हम ऐड करके इसकी लेंथ रखेंगे बाजू की कटिंग के टाइम। जैसे छः इंच हमारी आई तो हम यहाँ से साढ़े सात इंच की कटिंग करेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग रख लेना। ये देखिए मुद्दा हम देख लेंगे कि मुद्दा हमारा कितना इस साइज़ में, तो इस साइज़ में हमारा मुद्दा है साढ़े पाँच इंच का। अब हमको बाजू का राउंड जो है ये गोलाई देखनी है। गोलाई के लिए हम इस प्रकार से खींच के देखेंगे, जहाँ कपड़ा सीधा आएगा वहीं से हम नापेंगे। तो ये आ गया हमारा सात इंच का।
अब हम टेक्स्ट पॉइंट देखेंगे ब्लाउज का, तो यहाँ से रखेंगे गले से और नीचे देखेंगे तो ये साढ़े आठ इंच पे आ रहा है। कुछ लोगों का नौ इंच पे लगता है, नॉर्मल साइज़ में नौ इंच पे ही लोग लगाते हैं, लेकिन इस ब्लाउज में साढ़े आठ इंच पे है। तो आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग देख लेना। अगर आपकी साइज़ नॉर्मल है तो आप नौ इंच पे कट कर सकते हो। आगे का गला छः इंच का है और पीछे का जो गला है, नॉर्मल आगे की साइज़ गले की हम छः इंच ही रखते हैं, पीछे का हम इस प्रकार से नापेंगे तो ये साढ़े नौ इंच का आ रहा है। इसको हम सीधा भी इस प्रकार से नाप सकते हैं। बस फ़र्क आपको इतना है कि आप अगर सीधा नाप ले रहे हैं तो सीधा कटिंग भी में भी निशान लगाएं और तिरछा नाप ले रहे हैं तो तिरछा कटिंग के टाइम भी निशान लगाएं। तो यहाँ से देखो सीधे में नौ इंच आ रहा है, तिरछा हमने नापा तो ये साढ़े नौ इंच आया, लेकिन कटिंग के टाइम जैसे आपने नाप लिया वैसे आपको नाप रखना है, बस यही फ़र्क आपको पड़ता है। अगर आपको ऊपर से गला लेने में कोई दिक्कत आ रही है तो आप नीचे से देख लीजिए कि इसके लेंथ के अकॉर्डिंग कितना ये बचा है। तो यहाँ पे देखिए दस सॉरी साढ़े चार इंच बचा है, तो मतलब उस हिसाब से हम निकाल ले रहे हैं कि ये साढ़े नौ इंच का गला कट हुआ है। अब हम ये कपड़ा लेंगे, इस पे हम कटिंग करेंगे। तो इस कपड़े को हम फोल्ड करेंगे इस प्रकार से। तो देखिए ये हमारा कपड़ा एक मीटर है, इसको हम देख लेंगे उसकी उल्टी साइड कौन सी है और सीधी साइड कौन सी है। तो ये इसकी सीधी साइड है, सीधी साइड हम अंदर की साइड फोल्ड रखेंगे। कटिंग हमेशा हम उल्टी साइड से ही करते हैं। तो इस प्रकार से हमने ये डबल फोल्ड ले लिया है, इसको फैला लिए हमने डबल फोल्ड में। हम इसको अभी बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। ऊपर हमने कपड़ा सीधा करने के लिए एक निशान लगा लिया इस प्रकार से, और यहाँ से हम इसकी लेंथ लेंगे ब्लाउज की। तो ब्लाउज की लेंथ कितनी थी, आपने देखा था कि ब्लाउज़ की लेंथ चौदह इंच थी, लेकिन एक इंच हम इसमें प्लस करेंगे तब ये हो जाएगा हमारा पंद्रह इंच का। हमने पंद्रह इंच का निशान लेंथ के लिए रख लिया है। जो भी आपकी ब्लाउज की साइज हो आपको एक इंच ऐड करके ही लेंथ रखनी है कटिंग के टाइम। ओके, तो ये हमारा पंद्रह इंच आ गया। यहाँ हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे नीचे लंबाई के लिए। आपको लंबाई लेना मुझे उम्मीद है कि आ गई होगी, ब्लाउज की लंबाई कैसे निकालते हैं। मैं यहाँ पे पेन से निशान लगा दे रही हूँ, आप लोगों को क्लियर दिखे इसलिए, लेकिन आप लोग जब भी निशान लगाएं चौक मिट्टी और पेंसिल का ही उपयोग करें। यहाँ हमको गले की चौड़ाई रखनी और तीरा रखना है, तो ये हम देखेंगे गले के डीपनेस के अकॉर्डिंग। अगर आपका गला डीप है, जैसे नौ से ज़्यादा, नौ दस ग्यारह छः सात से ज़्यादा है, तो आपको उसी के अकॉर्डिंग ये तीरा और गले की चौड़ाई रखनी है। यहाँ पे हमारा गला कितना है, साढ़े नौ इंच है, तो हमने तीरा कितना लेना है, साढ़े पाँच इंच लेना है। यदि आपका गला नौ इंच के बजाय जैसे छः सात इंच होता छोटा, यहाँ पे ऊपर की साइड होता है, और तो हम यहाँ रखते हैं तीरे की जो लंबाई रखते हैं वो छः इंच रखते हैं, बढ़ा लेते हैं हाफ इंच। गले की चौड़ाई भी हम गले के लंबाई के अकॉर्डिंग ही रखेंगे। तो यहाँ पे हमने जैसे गला हमारा जैसे जैसे डीप होगा, तीरा और गले की चौड़ाई हम हल्का हल्का कम करेंगे। ये चीज़ मैं आप लोगों को आगे पूरी सीरीज़ में एकदम क्लियर समझा दूंगी कि कितना गले की लेंथ होगी तो कितना हमको चौड़ाई रखनी चाहिए, कितनी चेस्ट साइज के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे देखिए अगर गला हमारा ये साढ़े नौ इंच है तो हमने साढ़े पाँच रख लिया तीरा। लेकिन इसके बजाय अगर हमारा गला होता छः इंच तो हम इसको छः इंच का रखते हैं, सात इंच का रखते हैं। इस प्रकार से गले की चौड़ाई हमने यहाँ सवा दो इंच रखी है। नॉर्मल गले की कटिंग आपने देखा होगा कि ढाई इंच रखते हैं, तीन इंच रखते हैं, लेकिन यहाँ पे हमने डीप गला है इसलिए सवा दो इंच ही रखी है। और ये एकदम परफेक्ट ब्लाउज़ बन के हमारा रेडी होगा। शोल्डर गिरने की कोई प्रॉब्लम इसमें आपको नहीं देखने को मिलेगी। अब हम आर्म होल की साइज़ लेंगे छः इंच की। छत्तीस इंच चेस्ट साइज़ के हिसाब से हमने आर्म होल छः इंच लिया है। और इधर से भी हम देख लेंगे कि ये हमारे तीरे की साइज़ बराबर साढ़े पाँच इंच इधर से आ जाए। इस लाइन को हम सीधी कर लेंगे इस प्रकार से। यहाँ पे हम आर्म होल की साइज़ देंगे, इस लाइन को हम आगे बढ़ा लेंगे। इस लाइन पे हम चेस्ट की साइज़ रखते हैं, जो भी आपकी चेस्ट की साइज़ होगी उसका फोर्थ भाग। तो ये हमारा आर्म होल का शेप इसमें देना है। अब हम इसको कोने से, इस कोने से इंची टेप रखेंगे डेढ़ इंच पे, डेढ़ इंच, क्योंकि ये हमारा बैक पार्ट है तो यहाँ पे हम डेढ़ इंच की गोलाई देंगे। लेकिन अगर फ्रंट पार्ट होता तो हम अलग गोलाई देते। गाइस वैसे तो वीडियो में मैंने बहुत ही आसान तरीके से समझा रही हूँ, लेकिन फिर भी अगर आपके पास कहीं पर भी कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। मेरे स्क्रीन पे आपको एक व्हाट्सएप नंबर भी मिल जाता है जहां पर आपके ड्रेस में कोई भी प्रॉब्लम हो, गले से रिलेटेड, आर्म होल से रिलेटेड या फिटिंग से रिलेटेड, सूट हो या ब्लाउज़, आप उस नंबर पे अपनी पिक ड्रेस की सेंड करके सलूशन ले सकते हो। आप वहां पर भी मेरे से संपर्क कर सकते हो और कमेंट बॉक्स में भी कमेंट करके आप बोल सकते हो। मैं सारे कमेंट रीड करती हूँ और उसके रिप्लाई भी देती हूँ। आगे का जो प्रोसेस है ब्लाउज़ का वो मैं पार्ट टू में आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। मेरे समझाने का तरीका आप लोगों को कैसा लगा मैं उम्मीद करती हूँ कि आप कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे मेरे चैनल पे आने वाली हर एक न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को ईजिली मिलता रहे। गाइस अब हम फिर मिलेंगे एक न्यू वीडियो के साथ पार्ट टू में। Thank you for watching my video. Take care.